हेलो दोस्तों, Facebook Ads Course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Facebook Ads कैंपेन में Campaign Budget Optimization या फिर एडवांटेज बजट ऑप्टिमाइजेशन क्या होते हैं, किस तरीके से आप मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकते हैं इस ऑप्शन को और आप अपना बजट अच्छे से यूटिलाइज करके मैक्सिमम कन्वर्जन लेकर आ सकते हैं आप अपने बिजनेसेस के लिए, आप अपने क्लाइंट्स के लिए। अगर आप इस ऑप्शन को अच्छे से इस्तेमाल करना सीख जाते हैं, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है Campaign Budget Optimization से रिलेटेड, तो फिर आप अपने बजट को इफेक्टिवली इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि CBO यानी Campaign Budget Optimization, जिसे पहले कहते थे CBO, अब वो एडवांटेज Campaign Budget Optimization हो गया है, और ये कैसे इस्तेमाल करते हैं ताकि आप अपने बजट को इफेक्टिवली यूटिलाइज कर सकें। चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि ये ऑप्शन कहां पे मिलता है। जब भी आप आते हैं अपने कैंपेन लेवल पे, आपके मैं पहले भी बता चुका हूं कई बार आपको कि हम जो भी कैंपेन इस्तेमाल करते हैं, कोई भी ऑब्जेक्टिव आप फेसबुक में लेते हैं तो आपको तीन स्टेजेस में आपका जो कैंपेन है वो डिवाइडेड होते हैं। फर्स्ट होता है कैंपेन लेवल, उसके बाद होते हैं एडसेट लेवल, और ये होते हैं लास्ट पार्ट होता है आपका एड लेवल। और इन तीनों ही पार्ट में आपको कुछ ना कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। कैंपेन लेवल पर भी आपको कुछ ऑप्शन मिल सकते हैं, उसी के साथ साथ आपको एडसेट लेवल पर भी कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जैसे आपको ऑप्टिमाइज करना पड़ता है, कुछ ऑप्शन को आपको यूज करना होता है, किसी को आप इग्नोर करते हैं। इसी तरह एड लेवल पर भी आपको मल्टीपल यहाँ पे मिलते हैं। यानी आप अपने कैंपेन को इन तीनों स्टेजेस में बांटे हुए ऑप्शंस होते हैं उसे इस्तेमाल करके आप अपने कैंपेन को डिजाइन करते हैं, ऑप्टिमाइज करते हैं। ठीक है, तो चलिए अब मैं आपको आगे बताता हूं कि ये CBO ऑप्शन कहां पे मिलता है। तो CBO ऑप्शन आपको मिलता है कैंपेन लेवल पर। जब भी आप आएंगे, ये कैंपेन लेवल है हमारा, ठीक है, फर्स्ट लेवल है। नीचे आप थोड़ा सा आएंगे तो यहां आपको एबी टेस्टिंग के नीचे एडवांटेज Campaign Budget आपको देखने को मिल जाएगा। यहां पर आप देखेंगे तो ये जो डिफॉल्ट है वो ऑफ रहता है, ये ऑन नहीं होता। अब ये एडवांटेज Campaign Budget या CBO होता क्या है, ये आपके बजट से रिलेटेड है। अब जब भी कोई कैंपेन लगाने जाते हैं, कोई भी कैंपेन डिजाइन करते हैं, तो वहां पर आपको कुछ बजट रखना होता है। चाहे आप लाइफ टाइम बजट सेट करते हैं या फिर आप डेली बजट रखते हैं कि मैं डेली एक हजार रुपए इस कैंपेन पे खर्च करना चाहता हूं। चाहे आप लीड कैंपेन वहां पे डिजाइन कर रहे हो, आप ट्रैफिक चाहते हैं अपनी वेबसाइट पर, ऐप इंस्टॉल आप चाहते हैं, किसी भी टाइप का कैंपेन हो, आप कोई ना कोई वहां पर बजट लगाते हैं। जनरली आप कोई भी अपना कैंपेन डिजाइन करते हैं तो सबसे पहले आते हैं आप अपना कैंपेन नेम रखते हैं, यहाँ पर आपकी जो ऑब्जेक्टिव वगैरह वो सेलेक्ट करते हैं और डायरेक्ट आप आ जाते हैं एडसेट लेवल पर, क्योंकि कैंपेन लेवल पर आपको ज्यादा ऑप्शंस नहीं मिलते। और यहाँ आते हैं आप एडसेट लेवल पर और यहाँ पर आपको ये देखते हैं, आपको यहाँ पर बजट लगाने का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ पे डेली बजट भी लगा सकते हैं, लाइफ टाइम बजट भी लगा सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे डेली बजट का ऑप्शन ले लेता हूं और यहाँ पे मैं जैसे आठ सौ रुपए है तो आप यहाँ आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी बजट रख देते हैं। लेकिन CBO यानी Campaign Budget Optimization में क्या होता है, अगर आप अपने कैंपेन लेवल पर सेलेक्ट कर लेते हैं, इसे ऑन कर देते हैं, तो फिर आपको जो बजट है वो लगाने का ऑप्शन आपको एडसेट लेवल पर नहीं मिलता। आप यहां देखेंगे अभी मैंने यहां पर CBO ऑन कर रखा है, एडवांटेज Campaign Budget यहां पर वैसे डिफॉल्ट में ऑफ रहता है, लेकिन आप यहाँ पे देख रहे हैं जैसे ही मैंने इसे ऑन करा तो आपको अब बजट लगाने का ऑप्शन नहीं मिलेगा एडसेट लेवल पर। यहां पर आप आएंगे, यहाँ पे दिखा देता हूं मैं आपको, यहाँ पे देखिए बजट एंड शेड्यूल है, उसके बाद आगे ऑडियंस आप सेलेक्ट करते हैं और प्लेसमेंट वगैरह, यानी बजट का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। लेकिन उससे पहले आपको ये समझना चाहिए कि ये जो Campaign Budget Optimization है या फिर एडवांटेज बजट ऑप्टिमाइजेशन है, ये वर्क कैसे करता है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पे कुछ यहाँ पे, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं फेसबुक ने, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है advantage campaign budget will distribute your budget across currently delivering ad sets to get more result depending on your performance goals, choice and bid strategy. You can control spending on each ad set. अब इसका क्या मतलब हुआ, आपने कोई कैंपेन डिजाइन करा, उस कैंपेन में आपने तीन एड सेट बनाए। मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं किस तरीके से आप मल्टीपल एड सेट बनाते हैं, क्या सिचुएशन आपके सामने आती है जिसकी वजह से आपको एड सेट बनाने पड़ते हैं, आपको क्रिएट करना पड़ता है ताकि आपका एड अच्छा परफॉर्म कर पाए। अगर आपके सामने ऐसी सिचुएशन आती है कि आपको मल्टीपल एड सेट क्रिएट करना है अपने कैंपेन के अंदर और फिर वहां पर आप इस ऑप्शन को यूटिलाइज कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अपने व्हाइट बोर्ड की मदद से अच्छे से समझाता हूं। मैं आपको बता चुका था कि ये कोई आप कैंपेन है, आपका कैंपेन कुछ भी हो सकता है, ट्रैफिक हो सकता है, सेल्स हो सकते हैं, लीड जनरेशन कैंपेन हो सकते हैं, और आप क्या करते हैं यहां पर कुछ बजट लगाते हैं। बजट मतलब मैं बता चुका हूं, अगर जैसे ही आप ये ऑन करते हैं CBO में, आप जैसे ही ये ऑप्शन ऑन करेंगे, ये ऑप्शन बजट लगाने का जो यहां पर आपको दिख रहा होगा डेली बजट, ये कैंपेन लेवल पर ही, हम एडसेट लेवल पर नहीं है। जैसे ही आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे कैंपेन लेवल पर, तो आप यहां पे बजट लगाएंगे और ये बजट आपके अकॉर्डिंग है जो आप चाहते हैं। जैसे मैं हजार रुपए बजट लगाता हूं, ठीक है, मैंने यहाँ पे हजार रुपए बजट लगा चुका और इसे ऑन कर चुका हूं। तो अब इसका देखेंगे कि मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक हजार रुपए लगाए इस कैंपेन के। जो भी कैंपेन अगर मैं समझ लेता हूं ये ट्रैफिक कैंपेन है या लीड जनरेशन, ये कोई कैंपेन है, मैं लीड जनरेशन कैंपेन मान लेता हूं इसे, ठीक है, ताकि मुझे आसानी हो, ठीक है, ये लीड जनरेशन कैंपेन। अब मैं क्या करूंगा, इस कैंपेन में मुझे ऐसी सिचुएशन आती है कि मैं तीन एड सेट बनाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं बता भी देता हूं आपको, एड सेट वन, ठीक है, एड सेट टू और एड सेट थ्री। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो एक हजार रुपए है, अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं कि ये जो एक हजार रुपए है आपके पास पहले ऑप्शन मिलता था, अगर आप इसे ऑन नहीं करते हैं और आपके सामने ऐसी कोई सिचुएशन आती है, अगर आप इसे ऑन नहीं करते और आपके सा-, सामने ऐसी सिचुएशन आती है तो आप एडसेट लेवल पे जाते हैं, वहां पर आप मल्टीपल एडसेट बनाएंगे और मल्टीपल वहां पर आपने स्पेसिफाई कर दिया। आपने कहा फेसबुक से कि ये जो मेरा एडसेट वन है मैं इस पे खर्च करना चाहता हूं तीन सौ रुपए, ठीक है, ये जो मेरा है इस पे मैं तीन सौ रुपए और इस पे भी मैं तीन सौ रुपए खर्च करना चाहता हूं और इस पे मैं एक सौ रुपए खर्च करना चाहता हूं, आपने मेंशन कर दिया बिल्कुल। अब क्या होगा, फेसबुक इतना ही खर्च करेगा, वो इससे ज्यादा नहीं कर सकता। एवरेज तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ ही रहेगा। डेली आपके खर्च होंगे एक हजार ही और आपका जो एक हजार है ये तीनों एडसेट में इस तरीके से डिवाइडेड होगा। अगर आप जो है यहां पर इस्तेमाल नहीं करते हैं, अगर आप CBO ऑन नहीं करते हैं तो। लेकिन जैसे ही आप CBO ऑन करते हैं, जैसे ही आपने यहां पर, मैं आपको दिखा रहा हूं, जैसे ही आपने इस ऑप्शन को ऑन कर दिया, अगर ये ऑप्शन ऑफ है अगर ये ऑप्शन ऑफ है तो आप एडसेट लेवल पर आते हैं और फिर आपका जो ये फंडा काम करता है, आपने एक हजार रुपए लगाए और आपने स्पेसिफाई कर दिया कि मेरा एडसेट वन है, इस पे तीन सौ लगा खर्च करना है आपको, एडसेट टू है इस पे तीन सौ खर्च करना है और एडसेट थ्री में आपको एक सौ रुपए खर्च करना है। कुल मिलाकर मुझे डेली एक हजार रुपए बजट है आपको खर्च करने हैं, तो वो इतना ही करेगा। यानी यहाँ पर आपके पास कंट्रोल है, आप अपने अकॉर्डिंग इसे कंट्रोल कर रहे हैं कि मुझे इतना ही खर्च करना है, मुझे इससे ज्यादा खर्च नहीं करना। लेकिन ये कंट्रोल अगर आप नहीं चाहते हैं, आप चाहते हैं फेसबुक को कंट्रोल देना, तो फिर आप यहाँ पे इसको जैसे ही ऑप्शन ऑन करेंगे ये फैसिलिटी आपके पास अब नहीं रहेगी। अब क्या होगा, अब ये कैसे काम करना है वो मैं आपको बताता हूं। जैसे ये एडसेट तीन है, तीन एडसेट है और इसमें क्या है कि पहले क्या करेगा फेसबुक, इन सबको थोड़ा सा बूस्ट करेगा, थोड़ा सा इसमें खर्च करेगा, एक एक सौ रुपए खर्च करेगा, इसमें एक एक सौ रुपए तीनों ही एडसेट पे खर्च करेगा। अब इस पे जो है, इसमें एक सौ रुपए खर्च करके यहाँ पर मुझे पांच लीड्स आ गए, यहाँ एक सौ रुपए खर्च करके दो लीड्स आई और यहाँ पर एक सौ रुपए खर्च करके एक लीड्स आई। ये अलग अलग एडसेट है, इसके अलग अलग एड्स भी होंगे। तो यहाँ पर क्या है कि फेसबुक ने ये देखा कि ये जो एडसेट वन है, जहां मैंने एक सौ रुपए खर्च करा तो यहाँ मुझे पांच लीड आ गए मेरे कस्टमर के लिए, यहाँ मैंने सौ रुपए खर्च करा तो यहाँ दो लीड आई, जबकि यहाँ मैं भी सौ रुपए खर्च करा तो यहाँ एक ही लीड आई। तो उसको ये मैसेज जाएगा कि ये जो एडसेट वन है ये इफेक्टिव है, इस पे लोग एंगेज कर रहे हैं, यहां से रिजल्ट आ रहा है, कस्टमर यहां पे इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो अपनी लीड दे रहे हैं। अब वो क्या करेगा, ये जो बाकी के सात सौ रुपए थे, तीन सौ तो खर्च ही कर चुके, सात सौ, सात सौ में से वो पांच सौ रुपए अब यहां पे खर्च करेगा। क्यों? कि मैसेज ये मिला फेसबुक को कि ये एडसेट बहुत बढ़िया है, इसमें एड कॉपी अच्छे से लिखा गया है, हेडलाइंस अच्छे से लिखे गए हैं, यहाँ पर यूजर आ रहे हैं और वो अपनी लीड दे रहे हैं। क्योंकि फेसबुक भी एक बिजनेस है, उसके पास भी एक बर्डन है कि जो भी कोई बजट लगाता है कोई कंपनी या बिजनेसेस अपने एड रन करने के लिए, तो उसके पास ये प्रेशर होता है कि वो ज्यादा से ज्यादा रिजल्ट ला कर दे, तभी तो वो और ज्यादा बजट लगाएंगे फेसबुक के ऊपर। तो फेसबुक भी बहुत ज्यादा अपने ऊपर एनालाइज करता है, वो चीजों को देखता है कि कहां से वो मैक्सिमम रिजल्ट ला कर दे सके बिजनेसेस को या फिर एडवर्टाइजर को। इसीलिए वो इस टाइप के ऑप्शन को कहता है कि आप इस्तेमाल कीजिए, मेरे अंदर में आप कंट्रोल दीजिए, मैं देखूंगा कि जो भी एडसेट अच्छा परफॉर्म कर रहा है मैं उस पर आपका जो एक हजार है वो बजट लगा दूंगा। लेकिन अगर आप CBO ऑन नहीं करते तो आपका जो एड है वो कैसा भी परफॉर्म करे, मुझे तो भाई इतना ही खर्च करना है, इससे ज्यादा आपको खर्च नहीं करना है। लेकिन मेरे हिसाब से ये बहुत ही अच्छा तरीका है, अगर आप अपने बजट को अच्छे से यूटिलाइज करना चाहते हैं तो आप CBO जरूर ऑन कीजिए। और यहां पर आप देख सकते हैं कि जो आपका सबसे इफेक्टिव एड कॉपी है उस पर आपका सबसे ज्यादा बजट लगेगा। अगर ये एडसेट वन है, यहां पर मुझे अच्छे मिल रहे हैं रिजल्ट, लीड्स भी आ रही है, तो ये क्या करेगा, मेरे यहाँ पाँच सौ या हो सकता है ये मेरे सात सौ रुपए भी यहाँ पे खर्च कर दे और इस पे रिजल्ट कम आ रहे हैं तो यहाँ ये दो सौ रुपए खर्च करेगा और इससे कम रिजल्ट यहाँ पे मिला तो इसे सौ रुपए ही बजट लगाएंगे। और यही तो हमें चाहिए एज एडवर्टाइजर, हमें क्या चाहिए, मैंने एडसेट बना दी, अब मुझे रिजल्ट चाहिए, आप कहीं से भी ला कर दो, हम फेसबुक से ये कहते हैं। इसीलिए आपको ये सारे तरीके आजमाने पड़ते हैं। आप आते हैं अपनी कैंपेन लेवल पर, आप यहाँ पर आप जो CBO है उसे ऑन कर देते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पे जैसे ही आप इसे ऑन करते हैं तो आगे आपसे पूछा जाता है कि आपका डेली बजट क्या है। जैसे डेली बजट मैंने हजार रुपए लगाए, मैं आपको समझा चुका हूं व्हाइट बोर्ड की मदद से, मैंने हजार रुपए लगाए और मैंने तीन एड सेट लगाए और उस एड सेट में जो सबसे ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा, जिसपे सबसे ज्यादा इंटरेक्शंस आएंगे, लीड्स आएंगे, ये क्या करेगा फेसबुक उस पर इस हजार में से पांच सौ रुपए या हो सकता है सात सौ रुपए भी वो खर्च कर दे, और जो एड सेट परफॉर्म नहीं कर रहा उस पर वो खर्च नहीं करेगा। ठीक है, यहाँ पर आप आएंगे तो बिडिंग स्ट्रेटेजी वगैरह है, हाईएस्ट वॉल्यूम है, कॉस्ट पर रिजल्ट गोल है, अदर कैप्शन है, तो मैं हाईएस्ट वॉल्यूम रखूंगा, यानी मुझे मैक्सिमम रिजल्ट चाहिए। तो इस तरीके से आप ऑन करके आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। अब यहाँ पे देखें, जैसे मैंने इसे ऑन करा, आपको जो यहाँ पे मैनुअली आपको यहाँ पे एड सेट में लगाने की ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। आप यहाँ पर एड सेट लेवल पर आपको बजट लगाने का कोई ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। तो इसलिए अगर आपके सामने ऐसी सिचुएशन आती है कि आपको नहीं पता कि आपका कौन सा एड परफॉर्म अच्छा करेगा, तो आप CBO ऑन कर दीजिए, फेसबुक खुद एनालाइज कर लेगा, उसे खुद पता चल जाता है, उसके पास बहुत सारे डाटा है, एआई है, उसे बताता रहता है कि ये जो है कैंपेन, ये जो एड सेट है, इसका जो एड कॉपी है, ये अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आई होप कि अब आपको समझ में आ चुका होगा कि Campaign Budget Optimization या फिर एडवांटेज बजट ऑप्टिमाइजेशन क्या होते हैं, कैसे आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं और इसे कैसे यूटिलाइज करके आप अच्छा कन्वर्जन लेकर आ सकते हैं आप अपने बिजनेसेस के लिए, अपने क्लाइंट्स के लिए। अगर आप इसी तरह के कंप्लीट कोर्स सीखना चाहते हैं फेसबुक एड से रिलेटेड, गूगल एड से रिलेटेड, कैनवा ग्राफिक डिजाइनिंग, तो आप विजिट कर सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर देख सकते हैं मैं 580 प्लस वीडियोस क्रिएट करा हूं आप लोगों के लिए, जो कंप्लीटली डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर ही है। वन स्टॉप सॉल्यूशन हो सकता है आप लोगों के लिए। अगर आपको यहाँ पर विजिट करते हैं तो आप फ्री में बिना किसी इन्वेस्टमेंट के डिजिटल मार्केटिंग के हर सेगमेंट के लिए आपको यहाँ पे कोर्स देखने को मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट सेक्शन में आएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे डिजिटल मार्केटिंग के हर एक टॉपिक के ऊपर आपको यहाँ पे कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे। और ये जो कोर्सेज है स्ट्रक्चर वे में मैंने प्रैक्टिकल करके एडवांस लेवल पर, बेसिक टू एडवांस लेवल पर आपको चीजों को सिखाया है। अगर आपको ये कोर्सेज वैल्यूएबल लगते हैं, आपको थोड़ी भी वैल्यू मिलती है, तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और मैं इसी टाइप की वीडियोस और आपके लिए लेकर आता रहूं और आपको बेनिफिट होता रहे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए हमारे साथ, ताकि आपको इस तरह के वीडियोज और कोर्सेज की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। आज के इस वीडियो में इतना ही है, जल्दी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.